नमस्कार आप देख रहे हैं सिटे न्यूज और दिन भर के तमाम खबरों के साथ मैं प्रीती सागर खबरों में बात करेंगे सबसे पहले आज की सुर्ख्यों की बागबेड़ा हरर गुट्टो दरजी महले में आपसी विबाद में दो परिवार में हुई मारपीट दो लोग घायल मानगो में शंको साई जल मिनार का बल्व खराग होने से इलाके में जलापूर्ती ठप अलग-लग शेतर में हुए सबक दुर घटनाओं में लगभग 22 लोग हुए घायल एक की हुई मौत और विश्वी तंबा को निशेत दिवस पर चलाए गया जागुपता अभ्यान युवाओं को नशे से दूर रहने के बताए गया उपाई खबरे अवश्वास्तार से टेंपो और पिकप वैन के बीच टकर हो गई जिसमें महिला समेट 22 लोग घायल हो गई चौका थाना छेतर के एनेश तैतिस इस्तित पोड़का के पास यातियों से भरे टेंपो और पिकप वैन के बीच सीधी टकर हो गई जिससे दोनों वहनों में सवार करीब 22 लोग घायल हो गए जिससे चांडिल अनुमंदल अस्पताल में भरती कराया गया जहां से पांच गंभी रूप से घायल लोगों को बहतर इलाज के लिए एंजिम रेफर कर दिया गया बाकी अन्य सभी घायलों का इलाज चांडिल अनुमंदल अस्पताल में चल रहा है घटना के समग में निर्मल नामक व्यक्ती ने बताया कि धलाई करने मजदूर टाटा मैजिक से टीकर से पालगम जा रहे थे रोजमाल के पास टिमपो और पिकप वैन की टकर हो गई बेलगाम टेलर ने साइकल सवार युवक को रौन दिया जिसे साइकल सवार की घटना स्तल पर ही दर्दनाक मौत हो गई मिली जानकारी के अनुसार साइकल सवार गमरिया से होते हुए उशा मोल ड्यूटी के लिए आ रहा था वहीं बेलगाम टेलर कांड़ा की तरफ से आ रही थी जैसे ही टेलर केपीए सिस्कूल के समीप पहुँचा की विपरिद दिशा से सर्विस रोट से ड्यूटी जा रहे साइकल सवार को कुचलते हुए सर्विस रोट के डिवाइडर को तोड़ते हुए एक घर में जागुसा जिससे युवक की जहां दर्दनाक मौत हो गई वहीं घर का अगला हिस्सा भी छतिगरस्थ हो गया है प्रतेक्ष तर्शियों के अनुसार टेलर की रफ़तार इतनी तेज थी की के पियस स्कूल के समीप चालक ने अपना नियंतरन खो दिया और सडक से दूसरे छोड पर सर्विस रोड में बने गाड़वाल को तोड़ते हुए सर्विस रोड की तरफ गुम गया और साइकल सवार को कुचल दिया नितर की पहचान 40 वर्षय कुष्णा बहरा के रूप में हुई है जो गमरिया स्टेशन का रहने वाला बताय जा रहा है घटना की जानकारी मिलते ही गमरिया थाना पुलिस मौके पर पहुँची और शव को अपने कबजे में लेकर मामली की तफ्तीश में जूद गई है बताया जाता है कि जमीन विवाद में यहां घटना घटित हुई जहां अजित सर्मा और उनके घरवालों ने शुशिल ठाकूर के घर पर घुस कर उन पर रौड और डंडे से हमला कर दिया और उनकी बेदढ़क पिताई कर दी आसपास के लोगों ने बीच बचाव किया जिसके बाद घाय सुशिल ठाकूर और उनकी पत्नी रेखा देवी ने इसकी शिकायत ठाने में की और अंजिय मस्पताल इलाज के लिए पहुँचे जहां उनका इलाज चल रहा है उधरमांगो शंकोशाई पानी टावर का वाल्व पूरी तरहा खराब हो गया पानी के लिए शेत्र में हाहाकार मचा हुआ है जानकानी मिलने पर भाषपानीता विकास सिंग शंकोशाई पानी तंकी में जाकर खुद वाल्व को चलाकर इस्तिती से अबगत हुए बाल्व खराब होने के कारण शंकोशाई, खडिया बस्ती, राजिव पत, राजिंद्र नगर, राम नगर, श्याम नगर, शुभास कॉलिनी, संजय पत, कृष्णा नगर में पानी के लिए हाहाकार मच गया है बीशुन गर्मी में लोग बूंद बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं बाल्व की स्थिती देखने पहुँचे भाजपा नेता विकास सिंग ने कहा कि जल ही जीवन है बाल्व मरमत का कारिय यूद इस्तर में होना चाहिए राग दिन एक करके विभाग को मरमत का काम करवाना चाहिए विकास सिंग ने कहा कि जब वहाँ पानी तंकी पहुँचे तो केवल वहाँ सुरक्षा करमी था कोई भी जिम्मेवार व्यक्ति ये जिम्मेदारी अधिकारी यूद इस्तर में बाल्व बनाने की चिंता नहीं कर रहे है मौके में पहुँचे विकास सिंग ने कहा कि पूरे मामले से उपायित को अवगत कराया जाएगा जिससे वाल्व की मरमत जल से जल संभव हो सके और लोगों को पानी मिल सके विकास सिंग ने कहा गर्मी के पूर्व मानको प्यजल आपोर्ती योजना सारे मशनरी का मरमत और सुद्रिन करन अगर कर दिया जाता तो ऐसी समस्या हर वर्ष घर्मी में नहीं आती और लोगों को पानी के लिए खाम्याजा नहीं भुकतना पड़ता वहां पानी के आप पूर्ती जीरो ठफ हो गई है कई बार लोगों ने फोन किया मैंने विभाग के दिकारी को फोन किया और मैं देखने आया आपके माध्यम से मैं बताना चाता हूँ कि हमसे भी जानते हैं जल ही जीवन है और बिना पानी शो नहीं सकता है पानी के लिए आदमी युदस्तर में लोग काम करते हैं सुभा के लगबाग आठ भजने वाले हैं पूरा भाल्ब खराब है कोई भी यहा दिकारी नहीं है कि वह एक चोगिदार खड़े ह मैं पूरे वीडियो को अभी मैं उपैक महों को भेजूँगा कि लोग पानी के लिए तराही माम कर रहे हैं और यहां कोई नहीं है और विश्वी तमबाकु निशेद दिवस पर गायतरी परिवार ने चलाया जागुपता अभियान युवाओं को नशे से दूर रहने के लिए प्रेडित किया विश्वी तंबाकुद नीशेद दिवर्ष पर मंगलवार को गायतरी परिवार ने सांक्षी गोलचकर पर जागुपता अभ्यान चलाया लोगों को विशेश रूप से युवाओं को नशे से दूर रहने के लिए प्रेडित किया इस दोरान युवाओं को नशा सेवन से बचने के उपाय बताये गये इस अफसर पर गायतरी परिवार के राजन गुपता ने कहा कि गायतरी परिवार द्वारा लगातार नशा मुक्ती अभ्यान चलाया जाता है उन्होंने बताया कि गायत्री परिवार का इस वर्ज का थीम नशा भारत छोड़ो है पूरे देश में गायत्री परिवार द्वारा नशा भारत छोड़ो थीम पर नशा मुक्ती अभियान चलाय जा रहा है उन्होंने बताया कि बारेडी से युवाओं ने जावुकता रैली भी निकाली है आज के कालिक्रम को सफल बनाने में राजन गुपता, शंभुनात दुबे, श्याम शर्मा, निर्मल कुमार, चकदर, रेखा शर्मा, मन्जु मोदी, कमलेश ठाकुर का सराहनिय योगदान रहा है इस संबन में इन्होंने जिलेक पायुकत को मांग पत्र सौपा है इस दौरान इन्होंने कहा कि जिस दिन वहां आगजनी हुई, ठीक उससे एक दिन पूर्वी ही वहां बिजली का कनेक्शन दिया गया था और उसी के बाद यहां घटना घटित हुई साथ ही उक्त टायर गोदाम के समवेदक जो खुद पहले टाटा मोटरस में टायर सप्लाई करते थे और उन्हें वर्तमान समय में ब्लेक लिस्ट कर दिया गया था और उसी के बाद आगजनी हुई, जिसके संपुर्ण जांच होनी चाहिए साथ ही आगजनी से जिस दिन लोगों के घर चतिगरस्थ हुए उन्हें भी मौबजा दिये जाने की मांग उन्होंने उठाई है वह भी जांच के भी शह है, दूसरा एक मामला हो गिया कि एक टाटा मोटर में सप्लाई करते थें जेके टायर के दुवारा वहां से इनको ब्लेक लिस्ट किया गया, क्या कारण था ब्लेक लिस्ट करने का है और इनके उपर बहुत सारा लोन है, तो यह सब जांच के भी से हैं, तो हम लोग आए हैं दूसी मेडम को देने के लिए कि इसका पूछ असकर यह जांच हो पूलिस कारवाई करते हुए, जारगो डिही नदी खाट के जंगल में मंगलवार को एक देशी शराब भटी को नस्ट कर शराब बनाने में परियोगत समानों को जब्त किया गया मिली जानकारी के अनुसरा, दंडाधीकारी के साथ इचागर थाना प्रभारी दिनेश ठाकूर दलबल के साथ अवैद बालू उठाव के खिलाब छापे मारी अभ्यान चलाने के करम में स्वन रेखा नदी किनारे जंगल के अंदर कुछ ड्रम देखा पुलिस नजदी गई तो बड़ा सा महुआ देशी शराब का भट्टी मिली शराब माफिया द्वारा पेडों के उपर मचान बना कर रहने वा जावा महुआ शराब आधी रखने का वैवस्ता किया गया है मचान के नीचे भी गड़ा खोद कर ड्रमों में जावा महुआ को छुपा कर रखा गया था पुलिस द्वारा तीन ड्रम में करीब 600 जावा महुआ चीमनी भट्टी आधी को विनस्ट कर लिया गया करीब 20 लिटर महुआ शराब, ड्रम, डेक्ची, एक साइकिल आधी को जब्ट कर लिया थाना प्रभारी दिनेश ठाकुर ने बताया कि अवैद बालू भंडारन वर उठाव के खिलाफ दंडा धीकारी, सहा अंचला धीकारी, भोला शंकर मातों के नतित में गहन छापेमारी के दौरान एक अवैद देशी शराब भट्टी को ध्वस्त किया गया उन्हों ने कहा कि कुछ सामानों को भी जब्ट किया गया है और शराब माफियों के खिलाफ मामला दर्श किया जाएगा बक्तो चला है अब एक छोड़े से ब्रेक का, ब्रेक के बाद खबरे और भी है, तब तक के लिए देखते रहिए सिटे न्यूज चात्रों के लिए एक सुनहरा अफसर पारा मेडिकल कोर्स में नामांकन ले और प्रोफेशनल करियर बनाएं ट्रिपल वन सेव लाइफ मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल में सभी पारा मेडिकल कोर्स का संचालन किया जा रहा है टू यहर्स जॉब ओरियंटेट डिपलोमा कोर्सिस बहुत कम हस्पताल काट्या क्याथ लैप जाइलिशिस प्रिटिकल केर जैसे विश्यों में परसिक्षन और पड़ाई कि शुवीदा उप्लक करा रहे हैं मुझे उविद है कि जो भी छाथ इस प्रोफेशनल केरियर को बनाने मिर्चुत हैं उनके लिए फोर्स आपी लागाय सावित पूला है अधिक जानकारी के लिए संपर्ख करें अमारा पता ट्रिपल वन सेव लाइफ हॉस्पिटल अलाइड हेल्थ एजुकेशन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आधित्यपूर रेलवे स्टेशन के सामने आधित्यपूर टू जी हाँ अब आपके शहर जमशेदपूर में आप सभी के बीच भरपूर मनुरंजन लेकर एक बार फिर आ गया है फ़नवल्ड डिस्निलैंड सबसे शानदार और पुराना फ़नवल्ड डिस्निलैंड इस बार अनवल्ड डिस्निलैंड करेगा मौज और मस्ती की बरसाथ एंटर्टेइन्मेंट का बाथशा डिस्निलैंड लेकर आया है आपके शहर चमशेद्गून में फ्री एक्साइट में और इंटर्टेइन्मेंट का सेलाब यानि पूरा विदेशी मनुरंजन नगरी डिस्निलैंड में सिमट कर आ गया है जो जूले हैं जो राइट्स हैं इस बारे हमने एक बड़ा ब्रेक डांस लेके आया है जो नया लूक में है जूले बच्चों के लिए जूले बड़ों के लिए एक साथ जूले के आते हैं और सबको यहां पर इंजुआई करने का एक मौका मिलता है घर्मी को छुपियों में साप्ची आमबगान मैदान यानी चमशेश्पूर में जहां मनुरंजन, मस्ति और उसके साथ तरा तरा के राइट्स, अंतरराश्थिय चूले और खेले इस बार का खास आकरशन, हेलिकॉप्टर वाँ वाटर वोर्ट के साथ, चॉइंट विल, दोरा दोरा, स्ट्रामबोल, ब्रेक दांस, चंप्टिंग फ्रॉफ, मिक्की माउस, चंप्टिंग मोटरबाइक, 3D गेन, साथ में और भी बहुत कुछ हैंड लूम और हैंडिक्राप के सैक्टो आइटेंस के साथ, जाइकेदार लज्जेदार वेंजनों का, मज़ा भी आप यहां ले सकते हैं, तो ना करें देर, जल्द पहुंचे, वन वर्ड इस दी लैंड, साक्ची हामबगान मैदान, चंप्शेतपूर में, शाम 4 बजे से राग 10 बजे तक सुनारी नरसिंग होम पिछले 15 सालों से दे रहा है अपनी सेवाई, यहां हर तरह के छोटे और बड़े ऑपरेशन्स किये जाते हैं, यहां हर तरह की दिमायों का इलाज किया जाता है सुनारी नर्सिंग होम में शहर के प्रसिद्ध डॉक्टर्स अपनी सेवाएं दे रहे हैं यहां एसी बेडरूम होने के साथ सुनारी नर्सिंग होम परिसे में मेडिकल स्टोर भी उपलग्ध है सुनारिब नर्सिंग होम का संचानल डॉक्टर जीबी सिंग अलाउट दिन सित्रकी और लट्टी सिंग के द्वारा किया जा रहा है मेरा नाम डॉक्टर जीबी सिंग है और मैं जो हूँ टाटा में आस्पिटल से रिटायर किया हूँ में 36 साल तक काम किया है ताटा में अस्पिटल में और हूँ हेड़ अपड़ आई डिपार्टमेंट से रिटायर्मेंट हुआ है उस समय से ही मेरी एक इच्छा थी कि इस एरिया में एक छोटा सा नर्सिंग होम को जिसमें हम लोग करना है हम जैक है हम जानते हैं और मांटे हैं कि सब्स्री जीवन ही सवस्ति भारत निर्वान के प्रति है पहला कदम हम करते हैं आपके स्वस्ति जीवन की मंगल कामना हमारा पता है सोनारी नर्सिंग होम कागल नगर रोड नंबर साथ सोनारी चमशेदपूर हमारा कॉंटेक्ट नंबर है 911 34 38 213 आप मन कामना कर दो कर दो कर दो कर दो आपका अपना दुकान प्रांच हव या हर प्रकाल के प्रांच कपड़े और जूते 50 से 70 प्रतिशक डिस्काउंट रेट में उपलग्द हैं तो आईए हमारा पता है तांची आंपगान कंचन डावर हमारा फोन नमबर 0657243300 अलकरीम फास्ट फूट एक जाना भैचाना नाम आपके लिए लेकर आया है लजीज व्यंजनों को वो भी आपके घर के करीब शहरे में विभिन स्थानों पर हमारे केटरिंग आपकी सेवा में मंगा है की इस टोर में भी किफाइती और नजीस चाइनीज व्यंजनों के लिए हमारे कुलकाता से आए विशेशक्द शेस प्रोपर हाईजीन के साथ इसके अलावा बिर्यानी, फ्राइड रैस रूल्स के अनिगिरत आइटम्स एक बार अवश्य आए अपने परिवार और दोस्तों के साथ अल करीम फास्ट फूट बिर्थडे, मैरेज और किसी भी उकेशन के लिए हमसे संपर करें ब्रेक के बार मैं प्रिती सागर एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ सराइकेला खरसवाजला के इशागर थाना शेतर में अवेद बालू उठाव के खिलाफ मंगलबार को SDO रंजित लोहरा वर, DSP संजर कमार के निर्तित में शापे मारी अभियान चलाया गया एक बार फिर से अवेद बालू उठाव को लेकर उपायुकत अर्वाराज कमल द्वारा सक्थ निर्देश के साथ टास्क फोर्स का गठन के बाद ही टास्क फोर्स द्वारा चापे मारी कर अवेद बालू लदे दो ट्रेक्टर को जब्त करने में काम्याबी मिली वहीं इचागर थानाशेत्र के जारगोडी घार से दो ट्रेक्टर को जब्त कर कारवाई किया जा रहा है Task Force द्वारा थानाशेत्र के जारगोडी वा कुर्माडी में करीब 30,000 CFT अवैद डंप बालू भी जब्द किया गया Task Force द्वारा जंगल जार में छुपा कर अवैद बालू डंपो को खोज खोज कर जब्द किया गया वहीं अंचल अमीन द्वारा डंप वालुआ का माफी भी किया गया। मालुम हो कि गोरांकोचा, टीकर, तिरूलडी, सहित कई जगहों पर SDM रंजित लोहरा द्वारा दंदा दीकारी नियुक्त किया गया है। ताकि किसी भी तरह का अवैद बालु पत्थर का परिवहन, भंडारन वा उत्खनन पर पूर्ण रूप से पावंदी लगाया जा सके। इसके दो सब्ता पहले से भी लगाता छापे मारी कर इचगर वा तिरूलडी थानाशेतर के विबन बालु घाटो से अवैद बालु जलदे छे ट्रेक्टरों को पुलिस द्वारा जब्त कर कारवाई किया गया था। इसके बावजूद भी अवैद बालु उत्खनन वा भंडारन लुके छुपे बालु माफियाओं द्वारा किया जा रहा है। सक्त कारवाई के बाद भी बालू माफियाओं का होसला बुलंद है। इन दिनों लगातार अवेद बालू के कारोबार पर कारवाई हो रही है। मगर अवेद बालू का कारोबार बंद होने का नाम ही नहीं ले रहा है। मुख्यमंत्री हिमन सोरिन एवं कुलहान डियाई जी अजे लिन्डा के सक्त हिदायत के बाद प्रशासन अवेद बालू के खिलाफ सक्त हो गई है। अब अवेद बालू भंडारन के खिलाफ कारवाई होने से बालू माफियाओं में हरकंप मचा हुआ है। मौके पर अंचला अधिकारी उथाना पर भाई के दार पकड़ा गया दो ट्रिक्टर और बालू के भंडारन को भी हम लोग खोज रहे हैं जाना अवेद भंडारन हो ना परिवान होगा। इसको हर हाल में हम लोग रोकेंगे। आज से हम लोग का मिलन्ट टिकर में चिकनका लगेगा। चाली कोटका के हाइवा मालिकों ने मंगलवार कुदादा में एक महत्पूर्ण बैठक रखी। हाइवा मालिकों ने कहा कि उडिसा और बंगाल के चालन को जार्खन में मान्यता नहीं दिये जाने से उन्हें काफी दिक्कत हो रही है प्रसाशन जल्द समाधान करे। मीडिया को जानकारी देते हुए हाइवा मालिक विरिंद्र पांडे और कातिक जोशी ने कहा कि बंगाल उडिसा से हाइवा मालिक चलान के साथ बालू ला रहे हैं लेकिन जार्खन में चलान का मान्यता नहीं दिया जारा है और गाड़ियों को पकड़ा जारा है जिससे परिशान है हम लोग सरकार से मांग करते हैं कि कोई उचित व्यवस्ता किया जाए नहीं तो सभी विकास काम रुख जाएगा हजारों लोग बिरोजगार हो जाएंगे साथ ही उन्होंने यहां भी कहा कि जब तक सरकार कोई ठोस कदम नहीं उठाती है तो हम लोग हाईवा मालि घर के बाहर हारवा को खड़ा कर देंगे जल्द जिला के उपायुक्त और परिवहन बंतरी से एक प्रतिनिधी मंडल भी मिलेंगे कि रॉयल्टी पेपर मालि यहां मोग ला रह रहा हैं तो मंदेता नहीं दिया रहा हैं आए दिन पर दीदिन हम लोग एंदनी के दूर हईभा मालिवी दूर या मेडिया दूर हम लग संढ गया की रहा हैं कि अनल टारिवसर अब अधना गारी पकड़ा गया और हम लोग कि बालु काOoh ऐसा खनन नहीं हो रहा जहां मैंनी चलानग निले वहां से हम रोगा हैं इसके वज़ास हम्लोग पंगे पंगाल रुर्षा के दौरा को ला इकसा ंंको पता चल रहा है कि इसका घ्लतिक प्यंगदा क्या कैखी हम बी Moris अपना गाड़ी को चला पाई सुचारो लूट से इस संबन्द में जिला के पिसी महोदय से और बर्गौार मंत्री जो हैं उसे हम लोग एक ग्यापन सौपेगे और अपने बात को रखेगे वही मतगर्णा के समय कॉपरेटिव कॉलेज के बाहर गाउं का नजारा दिखा 45 चुनाव संपन होने के बाद कोपरेटिव कॉलेज में जिले के पोट का पटमदा और बुडाम का मतगर्णा केंदर बना गया था मतगर्णा केंदर पूरी तरह से शहरी शेतर में पढ़ता है लेकिन जब प्रत्याशी और गाउं के लोग केंदर तक पहुंचने लगे तब यहाँ पर गाउं का नजारा देखने को मिला गाउं के लोग फटी आँख से चारो तरफ देख रहे हैं नबिर पतिशत गाउं के लोगों को मतगर्णा केंदर से एक किलोमीटर की दूरी पर ही रोग दिया गया था पुलिस वालों को देख कर गाउं के लोग पहले से ही दूपके हुए थे वे तो अपने पत्याशी के साथ पहुंचे हुए थे प्रत्याशी के मतगना केंद्र में जाते ही गाउं के लोग बाहर आने के प्रतिक्षा कर रहे थे और जम्शिपूर में तेली साहू समाज ने समाज के कार्यों को समपादित करने ही तुँ निर्मित समुदाइक भवन को समाज को सौपे जाने की मांग जिले के पायूक के समख रखी है इन्होंने कहा कि समाज के सदस्यों के अथक प्यास के बाद एग्रिको शिव सिंग बगान इलाके में भूमी आबंटित किया गया था और उक्त जमीन पर जुलाई वर्ष 2021 में भवन बन कर तयार हो गया लेकिन अब तक भवन समाज को सुपुर्द नहीं किया गया है ऐसे में समाजी कारिये जो वहां समपादित होनी चाहिए थे वह नहीं हो रहे हैं लगातार वर्या अधिकारियों को पत्रचार के बाद भी भवन समाज को नहीं सौपा गया इन्होंने ऐसे मामले को लेकर मंगलवार को जिले के उपाय। को मांगपत्र सौपा और जल्ड से जल्ड भवन को समाज के हाथ सौपने की मांग की हमारी मांग यही है कि आज पिछले 10-11 महिनों से हमने जनिसी के द्वारा अपना भवन आवंटित करने के लिए एक मांग पत्र रखा था और इस मांग पत्र के द्वारा हमें वहां से एनोसी मिला, हमें भवन आवंटित किया गया और लेकिन अभी पिछले 10 से 11 महिने में वहाँ पे ताला लगा करके पता नहीं क्या राजनी की सडियंदर के द्वारा अब उसमें रोका जा रहा है और इसमें पुर्वी विधायक जी का हाँ बहुत जादा नजार आ रहा है और लोग ये बोल भी रहें कि आप लोगों का काम बस पुर्वी विधायक के द्वारा ही रुका हुआ है तो हम लोग वीवस हैं और देख रहे हैं कि अपने समाच के महिलाओं को बच्चों को जब हम समाच के दुआरा कुछ काम कर नहीं पा रहे हैं तो यह हमारी बात देता होगी कि हम फिर उकुरांदोलन के लिए बाते हो चलते चलते एक बाग फिर से नजर डालेंगे अब तक की सुर्खियों पर बाग बेड़ा हरर गुट्टू दरजी महले में आपसी विबाद में दो परिवार में हुई मारपीट दो लोग घायल मानगो में शंको साई जल मिनार का बल्व खराग होने से इलाके में जलापूर्ती ठप अलग लग शेत्र में हुए सलक दुर घटनाओं में लग भग 22 लोग हुए घायल एक की हुई मौत और विश्वी तंबा को निशेत दिवस पर चलाए गया जागुपता अभ्यान युवां को नशे से दूर रहने के बताए गया उपाई और अभी के लिए बस अतना ही कल फिर मिलेंगे कुछ अन्य खबरों के साथ तब तब के लिए दीजिए सिटिन यूस की पूरीटियम को इजाज़त नमस्कार